Hello everyone, welcome to doctor Meenu's commerce IQ. और ये हमारी थर्ड वीडियो है BSRG सीरीज़ की। पहली दो वीडियो अपलोड हो चुकी हैं। आई होप कि आपको वीडियोस पसंद आई होंगी, नॉलेज गेन की होगी आपने उन वीडियोस से, आपके क्लियर हुए होंगे सारे डाउट्स। और 65 क्वेश्चंस हम ऑलरेडी कर चुके हैं 2019 के पेपर की एनालिसिस BSRG की, और 35 क्वेश्चंस अभी बचते हैं हमारे। तो इस वीडियो में हम बाकी के 35 क्वेश्चंस को एनालाइज करेंगे। और पेन और रजिस्टर तो बहुत ज़रूरी है, ये आपने खुद भी एक्सपीरियंस किया होगा, तो पेन और रजिस्टर के साथ तैयार रहिए नोट्स बनाने के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं हम नेक्स्ट वीडियो अपनी। Question number 66, how many state were recognised by Shukra in Shukra Niti? Shukra Niti सार में कितनी स्टेट है? जैसे ही कौटिल्य की अर्थशास्त्री वैसे ही शुक्र की शुक्र नीति सार भी है और बहुत सारी सिमिलरिटीज हैं इसमें भी। तो शुक्र नीति सार के अकॉर्डिंग जो राज्य हैं रिकॉग्नाइज्ड they are 6। इसमें सबसे पहला है मांडलिक राज। मांडलिक राज इन्होंने इसको अर्निंग के बेसिस पे डिवाइड किया है। इनकम अगर इनकी 4 से 10 सिक्के हैं, चांदी के सिक्के, ठीक है, तो ये आता है मांडलिक राज्य में। सेकंड आता है हमारा राज्य, ये आता है 11 से 20 अगर सिक्के इनकम है तो ये आता है राज्य। थर्ड आता है महाराज्य, और महाराज्य में इनकम है 21 से 50 लाख चांदी के सिक्के, ये आ, लाख में है, यहाँ लाख सिक्के, 4 से 10 लाख सिक्के, 11 से 20 लाख सिक्के, 21 से 50 लाख सिक्के। और फोर्थ आता है हमारा समराज्य। समराज्य में है 51 से 100 लाख यानी कि 1 करोड़ सिक्के, क्लियर, चांदी के सिक्के। फिर आता है हमारा फिफ्थ, that is साम्राज्य। This is साम्राज्य एंड this is साम्राज्य। यहाँ आते हैं आपके 1 करोड़ से 10 करोड़, ये आपकी स्टार्ट हो गए करोड़ चांदी के सिक्के। फिर आता है आपका सिक्स्थ वैराज्य, वैराज्य, और यहाँ है आपके 11 करोड़ से 50 करोड़। तो इन्होंने इनकम के बेसिस पे राज्य को डिवाइड किया है 6 पार्ट में। अच्छा, इसमें और भी एक इनका है, जैसे राजा, इन्होंने जो राज्य के जो अंग माने हैं, <clears throat> राज्य के अंग कौटिल्य की तरह माने हैं, सप्तांग माने हैं। तो पहला है राजा, दूसरा है मंत्री, तीसरा है मित्र, सेकंड, थर्ड, फोर्थ है कोष, फिफ्थ है देश, सिक्स्थ है दुर्ग, या किला, और सेवन्थ है सेना। इन्होंने कहा है कि राजा और इन सब में राजा जो है वो सर्वोपरि है, सबसे प्रधान है राजा। मंत्री को इन्होंने राजा के नेत्र की से कंपेयर किया है, मित्र को कानों से कंपेयर किया कि वो मित्र कर्ण है, कि जो कोष है उसको मुख से कंपेयर किया है कि ये मुख है, सेना को मन से कंपेयर किया है, देश को हाथ से कि उसके हाथ हैं, और दुर्ग को पैर से। तो ये इन्होंने कंपैरिजन किया है। तो यहाँ राज्य हो गए और ये सप्तांग हो गए, और राज्य को किस तरह से कंपेयर किया है ये हमारा नेक्स्ट हो गया। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन 67, गणित सार। गणित सार किसने लिखी है? गणित सार लिखी है महावीराचार्य ने। गणित सार है, गणित की किताब है ये। और ब्रह्मगुप्त की जो ब्रह्मगुप्ता है इनकी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जो कृति है वो है ब्रह्मस्फुट। ब्रह्म ब्रह्मस्फुट, ठीक है। और मुंजाल की एक है लघु मानस, मुंजाल की इम्पोर्टेंट बुक है लघु मानस। और नीलकंठ की है, नीलकंठ की इम्पोर्टेंट बुक है एक तजिक नीलकंठी, तजिक, तजिक नीलकंठी। तो ये चारों भी आप याद कर सकते हैं, जबकि गणित सार है हमारा आंसर है इसका Mahaviracharya. Next question, the earliest inscriptions recording the date by the system of digit and zero is of. ये इंस्क्रिप्शंस हैं जहां डेट को डिजिट और जीरो यानी कि नवांक और शून्य में लिखने का स्टार्ट हुआ था। तो ये अभिलेख है, एक इंस्क्रिप्शन है। ये कहाँ है? बिहार में है ये। और ये इंस्क्रिप्शन जो है सेवन सिक्स सेवेंटी टू सी में डेटेड है और ये बनाई थी, करवाई थी आदित्य सेना ने। यहाँ है ये शाहपुर, शाहपुर बिहार में, ठीक है। तो इतनी इन्फॉर्मेशन काफ़ी है इसके लिए। बिहार में, शाहपुर बिहार में आदित्य सेना ने बनवाया था और सिक्स हंड्रेड सेवेंटी टू सी में, सेंचुरी में। राइटर ऑफ गणित कौमुदी, गणित कौमुदी के राइटर कौन हैं? Narayan Pandit. Narayan Pandit is the writer of Ganita Kaumudi. Next question 70, Vedic mathematics was written by. Vedic mathematics किसने लिखा था? It is Shankaracharya B K Tirth, यानी कि शंकराचार्य भारती कृष्ण तीर्थ। और इसमें है मेंटल कैलकुलेशंस, यानी कि हमें हाथ से कुछ नहीं करना, आप इस बुक को पढ़ेंगे, प्रैक्टिस करेंगे तो आप मेंटली बहुत बड़ी बड़ी कैलकुलेशंस को सॉल्व कर सकते हैं। English में है ये बुक, और ओरिजिनल जो ये पब्लिश हुई थी ये हुई थी 1965 में। क्लियर। नेक्स्ट है the oldest book of Indian अंक गणित। इंडियन अंक गणित की प्राचीन ग्रंथ कौन सा है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वक्षाली ग्रंथ। वक्षाली ग्रंथ है और ये हाथ से लिखी हुई जो किताब है, पूर्व मध्यकाल में हाथ से लिखी, एकमात्र हाथ से लिखी हुई किताब है, इसलिए इसको हस्त ग्रंथ भी कहते हैं, यानी कि वक्षाली हस्त ग्रंथ भी इसको कहते हैं। और इसमें surds, rule of three, interest, लेन देन, मजदूरी, साझेदारी, वस्तुओं का जो क्रिया विक्रय होता है, काम और समय, time and speed, time and work, इन सबसे रिलेटेड क्वेश्चंस हैं इसमें वक्षाली ग्रंथ में। बहुत इंपॉर्टेंट किताब है। पाई का मान 22/7, the value of pi 22/7, ये हम सभी करते हैं, लेकिन ये है किस ग्रंथ में लिखी हुई है ये पाई का मान? It is written in Mahasiddhanta, ठीक है, महासिद्धांता। और ये संस्कृत में लिखा है, ग्रंथ संस्कृत में है। और किसने लिखा है ये? आर्यभट्ट। कौन से आर्यभट्ट ने? आर्यभट्ट सेकंड ने। और आर्यभट्ट सेकंड का जो जीवन काल है वो क्या है? 920 to 1000 century. This is Aryabhata second. Aryabhata first भी हैं। Question number 73, who invented algebra? आ गए हम आर्यभट्ट जी पे, ये हैं आर्यभट्ट फर्स्ट। क्लियर हुआ? पाई का मान जो रिटर्न था एपिक में, महासिद्धांता में, इन, इसको लिखा है आर्यभट्ट सेकंड ने और इनका जीवन काल था 920 से 1000। अलजेब्रा इन्वेंट किया था आर्यभट्ट फर्स्ट ने और इनका जो जीवन काल था वो था 476 to 550 C century. Clear? Next 74, the book Tantra is written by. Tantra किसने लिखी है? तंत्र भी आर्यभट्टा ने ही लिखी है। Now question number 75, which book describe the present day trigonometry? Present day trigonometry कौन सी बुक ने डिफाइन किया है? That is सूर्य सिद्धांत। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट, देखो ट्रिग्नोमेट्री है, इसे छाया पड़ती है, उनका कैलकुलेशन करना, तो ये क्या है? सूर्य सिद्धांत है। और ये कहते हैं कि जो अभी हमने पढ़ी थी वक्षाली गणित, सूर्य सिद्धांत और गणितानुयोग, तो ये क्या है? तीन किताब ऐसी हैं जो पूरी नहीं है, इनके हमारे पास कुछ ही पन्ने अवेलेबल हैं, कुछ ही पन्ने अवेलेबल हैं और पूरी किताबें नहीं हैं। सोचो अगर पूरी किताबें हमारे पास होती तो हमें कितना और इन्फॉर्मेशन मिल सकती थी, हमारा जो गणित है, हमारा जो मैथ्स है वो कितना और एडवांस हो सकता था। ठीक है, next is In ancient India, Indian economic atomic theory was based on, किसके ऊपर बेस्ड थी? Everywhere experiment, no, it was based on intuition and logic. Indian भारतीय जो आणविक सिद्धांत है वो अंतर्ज्ञान और तर्क के ऊपर बेस्ड था। Question number 77, in which museum in the most impressive figure of Sultanganj Buddha of ancient India? एक ये मूर्ति है सुल्तानगंज में मिली थी, बुद्धा की मूर्ति, ब्रॉन्ज कॉपर की मूर्ति है ये, और ये बहुत बिल्कुल एकदम पूरी की पूरी कंप्लीट मिली है। तो ये कौन से म्यूजियम में रखी गई है? ये यहाँ किसी भी म्यूजियम में नहीं है, ये बर्मिंघम म्यूजियम इंग्लैंड में रखी गई है। और ये माना जाता है कि जब खुदाई हो रही थी, ये गुप्ता पीरियड की है, गुप्ता और पाला पीरियड का जब ट्रांजिशन हो रहा था तब ये मिली है मूर्ति। ये कॉपर की एक मूर्ति है और 2.3 मीटर हाई है और करीब 500 केजी इसका वेट है। एटीन, 1861 में मिली थी, कुछ रेलवे के लिए जो खुदाई हो रही थी, जब ब्रिटिशर्स रेलवे की खुदाई कर रहे थे तब मिली थी, और फिर वो इसको अपने साथ ले गए। बर्मिंघम म्यूजियम इंग्लैंड में इसको रखा हुआ है। ये देखो, ये है हमारी बुद्धा की वो मूर्ति जो हमें मिली थी। Rasa Ratnakar was written by, Rasa Ratnakar, Rasa Ratnakar related है ये हमारे किससे? केमिस्ट्री से। तो इसको रस रत्नाकर को क्या कहा जाता है? मास्टरपीस ऑफ केमिस्ट्री भी कहा जाता है, मास्टरपीस ऑफ केमिस्ट्री, ठीक है। और ये किसने लिखी थी? नागार्जुन। हमें पता है कि नागार्जुन कौन थे, बहुत बड़े एक रसायन शास्त्री थे। अच्छा, ये इसमें देखो बाणभट्ट ने कौन सी लिखी है किताबें? हर्ष चरिता, ये बहुत इंपॉर्टेंट किताब है बाणभट्ट की हर्ष चरिता। और एक और है इनकी कादम्बरी। ये दोनों किताबें बाणभट्ट की बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और चरक ने कौन सी लिखी थी? चरक का तुम्हें पता ही है, चरक संहिता, ठीक है। ये चरक संहिता मेडिसिनल मेडिकल बुक है और इसमें चरक ने इवन बहुत सारे जो सर्जरी के लिए इक्विपमेंट्स यूज होते हैं उन सब का डिस्क्रिप्शन है। और बहुत ही ये भी कहा जाता है कि चरक ने एक ऐसा चाकू, ऐसा सर्जरी का इक्विपमेंट बनाया था, इतना प्रिसाइज था कि वो एक बाल को भी दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर सकता था। <clears throat> नाउ अच्छा, ब्रह्मगुप्त का अभी हमने एक बताई थी कौन सी बुक है एक बहुत इंपॉर्टेंट, ब्रह्म स्फुट सिद्धांत, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बुक है इसकी, ब्रह्मस्फुट सिद्धांत। Now in the period, in which period Indian chemistry was famous? Indian chemistry सबसे ज़्यादा जो चरम पे थी वो कब थी? That was in Gupta period. देखो नागार्जुन जो थे वो भी गुप्ता पीरियड के टाइम के ही केमिस्ट थे। चरक संहिता, सुश्रुत संहिता, ये सारे जो वर्क हैं, चरक संहिता, सुश्रुत संहिता, ये सारे जो काम हैं ये किस टाइम के हैं? गुप्ता पीरियड के हैं। और एक जो मेहरौली में आयरन पिलर है जिस जो अभी इतने सालों से लगा हुआ है और अभी तक उसमें रस्ट नहीं हुआ है, वो भी गुप्ता पीरियड के ही टाइम का है। तो हम कह सकते हैं कि जो केमिस्ट्री है वो बहुत फेमस थी गुप्ता पीरियड में। Sugar cane is the basic plant of, अच्छा इसमें थोड़े से कंफ्यूजन्स हैं क्वेश्चंस में, कहीं ये चाइना में भी है, कहीं अफ्रीका में भी है, बट अभी मैंने गवर्नमेंट की साइड से जो इन्फॉर्मेशन निकाली है उसके अकॉर्डिंग इंडिया को गन्ने का, गन्ना जो मूल पौधा है वो इंडिया का ही बताया गया है। We can share information. ये देखो गन्ना जनरली इन लैटिट्यूड में उगाया जाता है, 37 degree north to 31 degree south, यानी कि ये हमारा इक्वेटर हुआ, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर हुआ और ये कैप्रिकॉर्न हुआ। तो ये जो ट्रॉपिक एरिया होता है हमारा, इसमें ये उगाया जाता है। इसकी दो मेन वेराइटीज़ हैं। ये कहते हैं कि cultivation of sugar in India date back to the Vedic period and the earliest mention of the sugar cane cultivation is found in Indian writing of period 1400 to 1000 BC में मिला है। Now widely accepted that India is the original home of saccharum species, saccharum barberi and Polynesian group of, ठीक है, दिस इज बारबरी जो है वो इंडिया का है। Polynesian group of island specially New Guinea is the centre of origin of Ophioscorum, ठीक है। तो ये जो वैरायटी है ये जनरली पोलिनेशिया न्यू गिनी में मिलती है और हमारे यहाँ सैक्रम बेरी बेरी जो है वो मिलती है। Next, which mathematical science was based on the mensuration and geometry in ancient period? Obviously कौन सा था? इंडियन मैथमेटिकल साइंस जो था वो ज्योमेट्री मेंसुरेशन पे बेस्ड था। सूर्य सिद्धांत, महासिद्धांत, ये सारे जो हमारे मैथमेटिशियंस थे इन्होंने इसको यूज़ किया था। Question number 83, in the science of acoustic, which country did real research experiment? Science जो ध्वनि का साइंस है, आवाज़ का जो साइंस है, उसमें जो रिसर्च कंडक्ट की थी, जो रियल रिसर्च की थी वो किसने की थी? इंडिया ने की थी। देखो इसके पीछे भी एक लॉजिक है, क्योंकि जब वेदों का पाठ करने के लिए हमें बिल्कुल प्रिसाइज उच्चारण, बिल्कुल शुद्ध उच्चारणों की ज़रूरत होती है, यानी कि संगीत से भी शुद्ध उच्चारण की ज़रूरत हमें वेदों के मंत्रों के पाठ करने में होती है। और वेदों में क्या था, सुन सुन के ही वो श्रुति, वेदों को श्रुति भी कहते हैं, सुन सुन के ही वो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन पे ट्रांसफ़र हुए थे। तो इसीलिए बहुत ज़रूरी था एक रिसर्च होना कि बिल्कुल छोटी से छोटी ध्वनि, छोटी से छोटे जो स्वर हैं उन पे भी रिसर्च हुई। तो वो कहाँ हुई? इंडिया में हुई।
Next, to which subject is Amarkosh related? <clears throat> Amarkosh किससे रिलेटेड है? देखो अमरकोश क्या है? अमरकोश एक डिक्शनरी है, ठीक है, शब्दकोश है Amarkosh. It was written by Amar Sinha. Amar Sinha ने इसको लिखा था। और जो अमर सिंह थे वो विक्रमादित्य के वन ऑफ द नवरत्न थे, विक्रमादित्य के कोर्ट के। अम, अमरकोश को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया था। पहला था हेवन और अदर, यानी कि स्वर्ग आदि खंड। दूसरा था भूवर्ग आदि खंड, भूवर्ग आदि खंड, और थर्ड था सामान्य आदि खंड, सामान्य आदि खंड। अब इसमें क्योंकि क्या था, इसमें वर्ड्स थे, करीब टेन थाउजेंड वर्ड्स का ये संग्रह है, तो इसमें जो स्वर्गवादी वर्ड हेवन से रिलेटेड और अदर वर्ड थे वो वर्ड्स थे, कुछ कुछ अर्थ से रिलेटेड वर्ड्स थे और कुछ सामान्य यानी कि ग्रामर वगैरह जो थी वो सामान्य वर्ग में इंक्लूड की गई थी। तो अगर हम स्पेशली कहें कि क्या ये बोटनी से, एस्ट्रोलॉजी से, फिजिक्स से, मेटलर्जी से किससे रिलेटेड थी, तो अमरकोश, ये क्वेश्चन मुझे तो कोई ऑप्शन इसमें सही नहीं दिखता, क्योंकि अमरकोश एक डिक्शनरी है और उस डिक्शनरी में हर तरह के वर्ड यूज होते हैं, तो स्पेशली वो किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट की डिक्शनरी नहीं थी, ठीक है। तो इसमें से हमारे आंसर्स नहीं है, बल्कि अमरकोश को आप ऐसे याद कर सकते हो कि ये एक डिक्शनरी है, तीन भाग में डिवाइडेड है। पहले में स्वर्ग आदि से रिलेटेड वर्ड हैं, दूसरे में अर्थ आदि से रिलेटेड वर्ड हैं और तीसरे में सामान्य ग्रामर वगैरह से रिलेटेड वर्ड है। लेकिन ये जो भू वर्ग आदि है तो इसमें हो सकता है अर्थ थी तो वनस्पति विज्ञान, क्योंकि आ, कुछ लोगों ने इसको वनस्पति विज्ञान लगाया हुआ है, बट क्योंकि ये जो अर्थ से रिलेटेड थे तो वहाँ उन्होंने कुछ टर्मिनोलॉजी वर्ड्स की यूज़ की हो, अर्थ की जो हमारा प्रकृति है, पेड़ हैं, पौधे हैं, उनकी यूज़ की हो, तो उसके बेसिस पे हम ये नहीं कह सकते कि ये रिलेटेड यूज से थी। क्लियर? तो इसको आप चेक कर लीजिएगा, ये मेरे हिसाब से इसमें कोई आंसर नहीं है। Question number eighty five, who was the father of Rasa Vidya? Rasa Vidya के फादर कौन थे? अभी हमने बताया नागार्जुन, ठीक है, नागार्जुन फादर थे रस विद्या के। और नागार्जुन की जो इम्पोर्टेंट एक और किताब है उत्तर तंत्र, ये इन्होंने ये कहते हैं जो चरक संहिता थी उसमें भी इनको लास्ट में उत्तर तंत्र को ऐड किया गया था। एक और किताब है इनकी आरोग्य मंजरी, आरोग्य मंजरी, ठीक है, उत्तर तंत्र बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, आरोग्य मंजरी बहुत इंपॉर्टेंट बुक है। और कई सारी हैं जैसे जीव जीव सूत्र, ये भी इनकी किताब है। योग शतक, योग शतक भी इनकी किताब है। कक्षपुट, भी इन्होंने लिखा है। योग रत्नमाला, योग रत्नमाला भी इन्होंने लिखी है। तो ये इनकी बहुत इंपॉर्टेंट किताब, इंपॉर्टेंट किताब है सारी। Next, writer of Charak Samhita was, simple है, कई बार हम बात कर चुके हैं। तो who was the writer? Obviously Charak was the writer of Charak Samhita. According to Sushruta, total number of bone अभी कितनी है? हम अभी हम 206 मानते हैं ना, लेकिन सुश्रुत के अकॉर्डिंग कितनी बोन्स थी? 300। इसमें से 120 थी हैंड और लेग से रिलेटेड, 117 थी पेल्विक रीजन से रिलेटेड, पेल्विक रीजन में, और 63 थी neck and upward, neck and upward, ऊपर गर्दन और ऊपर की हड्डियां। तो टोटल कितनी थी इन्होंने? 300 बताई थी। जो सुश्रुत थे वो कौन थे? He was the son of Vikrama Vishwamitra, और he is one of the one among the father of surgery और द प्लास्टिक सर्जरी। इनको प्लास्टिक, जैसे चरक भी थे तो वो भी सर्जरी करते थे, तो सुश्रुत को भी plastic surgery one of the father कहा जाता है। और it is important test, Ayurveda की भी इम्पोर्टेंट टेस्ट है। और कुछ जो सुश्रुत संहिता है उसकी कुछ मैन्यूस्क्रिप्ट पाम लीफ पे लिखी हुई हैं और ये नेपाल में एक म्यूजियम में रखी भी हुई हैं। Next, who was the Ayurvedic physician during the period of Kanishka? Kanishka के टाइम पे आयुर्वेदिक फिजिशियन जो थे वो कौन थे? चरक। चरक थे, फादर ऑफ इंडियन मेडिसिन भी कहते हैं। अच्छा, जीवक कौन थे? जीवक थे बिंबिसार के, बिंबिसार के राजवैद्य, ठीक है। और ये भी कहा जाता है कि जो जीवक थे वो एक, उनके माता पिता ने शायद उनको छोड़ दिया था, तो जो बिंबिसार के पुत्र थे उनको वो जंगल में पड़े मिले, वो उनको घर ले आए, उनको बड़ा किया और फिर उनको पढ़ने के लिए भेजा, पढ़ने के लिए भेजा और वहाँ जाके इन्होंने बहुत अच्छे से पढ़ाई की। ये वापस आए, फिर इनको लगा के, जीवक को लगा के सब मेरे माता पिता का नाम पूछेंगे, मैं नहीं बता पाऊंगा, मुझे लोग हीन भावना से देखेंगे। लेकिन जो इनके गुरु थे उन्होंने इनको बताया कि तुम्हारा जो नॉलेज है वही सब कुछ है और इसी नॉलेज की वजह से तुम हर जगह प्रशंसा पाओगे। तो इन्होंने बहुत सारे लोगों को ठीक किया, बहुत सारी जो बीमारियां थी उनको ठीक किया उस उस टाइम में। धन्वंतरी कौन थे? इनको भगवान का जो हिंदू गॉड ऑफ मेडिसिन कहा जाता है, ठीक है। Now question number 89, parts of yoga. Part of yoga कितने हैं भाई? 8 हैं पार्ट ऑफ योगा। एक बार नाम लिख लेते हैं हम फटाफट से। सबसे पहले है हमारा ज्ञान योग, ठीक है, यह वेदांत की साधना करना यानी कि वेदों की साधना करना ज्ञान योग कहलाता है। दूसरा है हमारा कर्म योग। कर्म योग क्या? फल की इच्छा से रहित काम करना, यानी कि हमें काम करना है, जैसे गीता ने, गीता का उपदेश था ना, कर्म अच्छे करो तो फल भी अच्छा ही मिलेगा, तो सिमिलर वे में कर्म करे जाओ बिना फल की इच्छा के, बिना फल की चिंता के, फल अच्छा ही मिलेगा अगर आपने कर्म अच्छे किए हैं। थर्ड भक्ति योग। भक्ति योग ईश्वर की भक्ति करना। तो फोर्थ है हमारा लय योग। लय योग में क्या है? मंत्रों का उच्चारण करना, मन को किसी आवाज में लगाना। जैसे हम क्या करते हैं, ओम की आवाज में लगाते हैं तो मन शांत होता है, वाइब्रेशंस आती हैं। फिफ्थ आता है हमारा हठ योग। सिक्स्थ आता है हमारा महायोग। सेवंथ है तंत्र योग। तंत्र योग है परम लक्ष्य की प्राप्ति के लिए। और आठ है कुंडलिनी योग। एक्चुअली इनको सबको आपको हिंदी में ही याद करना पड़ेगा, इनकी कोई English नहीं है, तो इसलिए मैं हिंदी में ही लिखती हूँ इनको। ज्ञान योग, कर्म योग, भक्ति योग, लय योग, हठ योग, महायोग, तंत्र योग और कुंडलिनी योग। ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे सारी जो ऋषि मुनि इस लास्ट स्टेज पे बहुत मुश्किल से पहुंचते हैं, अपने सारे जो कुंडलिनी है उनको जागृत करते हैं। तो पार्ट ऑफ योगा है eight. How many type of default on the body are accepted by Ayurveda? Ayurveda ने शरीर में कितने प्रकार के दोष पाए गए हैं? नाइन्टी टू। ये हमारे तीन तरह के दोष हैं। सी नहीं, क्वेश्चन हो गया। तीन तरह के दोष हैं हमारे, वात, हाँ तीन तरह के दोष होते हैं हमारे। दिस इज थ्री, वात, पित्त और कफ। ये हमने, ये आपने सुना भी होगा, वात, पित्त और कफ, ये तीन तरह के ह्यूमन बॉडी में दोष पाए जाते हैं। ये शायद हमारी एक स्लाइड रह गई है, T eight eighty nine, okay maybe, चलो शायद एक स्लाइड हमारी रह गई है, अब इसको देख लेते हैं। नाइन्टी टू हो गया हमारा, तीन तरह के दोष हैं बॉडी में। Ninety three, the founder of yoga system is known. Yoga system के फाउंडर कौन थे? ये तो सबको ही पता है, पतंजलि। पतंजलि को रामदेव बाबा से कंफ्यूज मत करना, बहुत सारे लोग हैं योग को पतंजलि, रामदेव बाबा की पतंजलि कहते हैं, but that is not true. So Patanjali ये हमारे वैदिक काल में थे।
आयुर्वेदा का पर्याय क्या है? आयुर्वेदा के और पर्यायवाची क्या हैं? देखो लक्षण है, तंत्र है, शाखा भी है, ये तो इसका मतलब है सारे के सारे हैं और और भी हैं, जैसे विद्या कहेंगे, सूत्र भी कहें तो भी है, ज्ञान भी कहें तो भी है, ठीक है, शाखा, विद्या, सूत्र, ज्ञान, शास्त्र, शास्त्र भी है, ठीक है। तो ये सारे क्या हैं? आयुर्वेदा के पर्यायवाची हैं। The number of planet in the solar system, solar system में प्लेनेट कितने हैं हमारे, कितने हैं भाई? बताने की जरूरत नहीं, लास्ट में भी हमने शायद इसको किया था, आठ ही हैं। एक नाइन्थ प्लेनेट हुआ करता था, now that is dwarf planet. The nearest planet of sun, sun का नियरेस्ट प्लेनेट, चलो तुम ही बता दो भाई, ये जरा कमेंट करके बताओ कौन सा है, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर। द नक्षत्र अकॉर्डिंग टू एस्ट्रोनॉमी आर, ये भी हम शेयर कर चुके हैं, ये शायद लोग अपने आप बता सकते हैं। अ, हमने पिछली फर्स्ट वीडियो में नक्षत्र के बारे में बात करी थी, तो अब हमने बताया था कितने हैं, तो दे आर 27। पूरे आकाश मंडल को 27 पार्ट में डिवाइड किया था, तो हमारे नक्षत्र कितने हैं? 27। What is the name of मेष राशि? अच्छा ये भी काम आप ही करो। देखो हमारी राशि है ना, कितनी राशियां हैं हमारी? 12 राशि हैं। तो सारी राशि के हिंदी और English, Hindi एंड English नाम की लिस्ट बना के जरा मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि कौन-कौन से हैं। तो मेष को क्या कहते हैं और, अ, जो हमारी कुंभ है उसे क्या कहते हैं, तो सारी आपको राशियां बतानी हैं कि सबको क्या-क्या कहते हैं। How many parts of every nakshatra according to astronomy? Astronomy के हिसाब से नक्षत्र के कितने पार्ट हैं? 4 पार्ट है, और इन पार्ट को क्या कहते हैं? पद। इनको कहते हैं हम पद, ठीक है। ये बहुत टेक्निकल है तो इसके अंदर इतना नहीं घुसेंगे, बस जैसे बच्चों का नाम रखना होता है तो ये देखते हैं कौन से नक्षत्र में पैदा हुआ है, और हर पद में, अ, हर राशि में, अ, 4 पद होते हैं हर नक्षत्र में, तो उन चारों के नाम, अ, शुरू के जो नाम होते हैं वो उसमें लिखे होते हैं। तो this is very specific calculation related to astronomers. तो हम सिर्फ इतना जानेंगे कि जो एस्ट्रोनॉमी में कितने पार्ट में डिवाइड किया गया नक्षत्र को, 4 पार्ट में डिवाइड किया गया, और उनको क्या कहते हैं हम पद कहते हैं। अच्छा, इसमें शायद हमारा एक दो क्वेश्चन छूट गए हैं। क्वेश्चन नंबर 90 हमारा छूट गया है। इसमें पूछा है नंबर ऑफ विंड कितने तरह की होती है, वायु कितने तरह की होती है शरीर में। तो शरीर में जो वायु होती है वो 5 वायु होती है, इनकी पंच वायु होती है। तो पहली होती है उदान, दूसरी होती है प्राण वायु। देखो उदान वायु कौन सी होती है? ये गले से रिलेटेड होती है, गले में आवाज को पैदा करती है। प्राणवायु जो होती है वो हार्ट से रिलेटेड होती है, ठीक है। थर्ड होती है हमारी समान वायु, और समान वायु जो होती है वो पेट की जो अग्नि होती है या खाना पचाने का जो मेटाबॉलिज्म होता है उसको तेज करती है। फिर होती है फोर्थ हमारी अपान वायु। अपान वायु जो होती है वो प्रोसेसिंग करती है हमारा जो वेस्ट मटेरियल होता है उसको बाहर निकालने के लिए। और फिफ्थ होती है वयान। ये क्या होता है? वयान पूरी बॉडी को ब्लड में होती है और पूरी बॉडी को एक मूवमेंट देती है, गति देती है, ठीक है। तो पांच तरह की वायु होती है हमारी, उदान, प्राण, समान, अपान और व्यान। इसको भी आप नोट्स बनाएंगे तो सबको लिख लीजिएगा, ये भी आ सकते हैं कि प्राण वायु कहाँ से किससे रिलेटेड है, समान वायु किससे रिलेटेड है, तो कोई भी क्वेश्चन इससे बन सकते हैं। और एक और बुक है योग रहस्य, ये किसने लिखी है? ये क्वेश्चन था हमारा शायद कोई एक 91 क्वेश्चन है शायद मेरे सेट में। तो ये योग रहस्य एक बुक है, वो लिखी है नाथ मुनि ने, ठीक है। और इनकी एक और बुक है न्याय तत्व। तो नाथ मुनि की दो किताबें हैं, योग रहस्य और न्याय तत्व। तो इस वीडियो में हमने कवर कर लिए हैं अपने 35 पूरे क्वेश्चन, यानी कि 100 तक हम कर चुके हैं इसमें, क्लियर। अब इसके बाद एक और 2018 का पेपर और हम इसी तरह से एनालाइज करेंगे। तो टोटल अगर 200 क्वेश्चन करेंगे तो हमारे पास कम से कम 500 इन्फॉर्मेशन होंगी, यानी कि हमारे पास इन्फॉर्मेशन बहुत सारी होंगी, नोट्स में होंगी, याद हो जाएंगे। तो BSRG का पेपर एक्सट्रीमली बढ़िया होगा हमारा, ठीक है। और एनवायरनमेंट की भी वीडियो डालेंगे क्योंकि एनवायरनमेंट भी इसी तरह का पेपर ऑब्जेक्टिव पेपर है, तो एनवायरनमेंट में भी हम कोशिश करेंगे कि 2 या 3 साल के पेपर्स को अपलोड कर दिया जाए विद एक्सप्लेनेशन। कोई भी कमेंट, कोई भी क्वेरी हो या डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं मुझे, please feel free to comment. कोई भी डाउट आपको लगता है, कंफ्यूजन है किसी क्वेश्चन में, कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको अच्छी लगी है, इट मोटिवेट्स मी। और अगर पसंद आई हो तो लाइक करें वीडियो। नई अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को दबा दें न्यू नोटिफिकेशंस के लिए। All the best, thank you, have.